Hello student, welcome to back my YouTube channel dk life study में आपका स्वागत है। तो चलिए फ्रेंड, आज हम लोग टेंथ क्लास का देख सकते हैं फ्रेंड model paper लेकर आए हैं, जो oficel model paper है फ्रेंड। देख सकते हैं सेट नंबर वन है, लगातार आपको देख सकते हैं फ्रेंड पांच सेट यहाँ पे प्रोवाइड की जाएगी। तो चलिए बिल्कुल न्यू पैटर्न पर यहाँ पे model paper लेकर आए हैं। देख सकते हैं विज्ञान का है, कुल पांच सेट का यहाँ पे सोल्यूशन बताने वाले हैं। बिल्कुल देख सकते हैं अस्सी प्रश्न इस बार पूछे जाएंगे, बिल्कुल oficel model paper है। तो चलिए वीडियो को लाइक शेयर कर दे फ्रेंड, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल आइकन प्रेस कर दे ताकि पल पल की अपडेट यहाँ से मिलती रहेगी। तो चलिए देखते हैं फ्रेंड, पहला नंबर प्रश्न है। तो चलिए पहला नंबर प्रश्न देखते हैं। देख सकते हैं पहला नंबर प्रश्न है, पहला नंबर प्रश्न में क्या कहा गया है, देख सकते हैं कि दृश्य प्रकाश में किस वर्ण का तरंगदैर्घ्य सबसे अधिक होता है। तो दृश्य प्रकाश में किस वर्ण का तरंगदैर्घ्य सबसे अधिक होता है, तो देख सकते हैं ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, यानी लाल रंग का तरंगदैर्घ्य है जिसका मान सबसे अधिक होता है। तो चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखेंगे। देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि इंद्रधनुष का बनना किस परिघटना पर आधारित है। तो इंद्रधनुष का बनना किस परिघटना पर आधारित है, तो देख सकते हैं इसका हो जाएगा जो देख सकते हैं ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, प्रकाश के वर्ण विक्षेपण पर। किस पर? प्रकाश के वर्ण विक्षेपण पर, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं कि सामान्य मानव नेत्र के दूर बिंदु, तो सामान्य मानव नेत्र के जो दूर बिंदु है वह तीन का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए पच्चीस सेंटीमीटर, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखेंगे। स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? देख सकते हैं स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा प्रिज्म के लिए को, किसको? प्रिज्म का उपयोग किया जाता है, यानी ऑप्शन नंबर यहाँ पे देख सकते हैं डी हो जाएगा, प्रिज्म का उपयोग किया जाता है। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखेंगे कि स्पेक्ट्रम में किस रंग की जो किरण का विचलन झुकाव कम होता है। तो चलिए देख सकते हैं स्पेक्ट्रम में किस रंग की किरण का झुकाव सबसे कम होता है, तो देख सकते हैं पांच का जो हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यानी लाल रंग की किरण का झुकाव सबसे कम होता है। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि हमारे शरीर में पीएच कितने पारस के बीच कार्य करता है, तो देख सकते हैं ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सेवन पॉइंट जीरो से सेवन पॉइंट एट के बीच कार्य करता है, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखेंगे। देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि बेकिंग पाउडर के अनुसूत्र क्या होंगे, तो बेकिंग पाउडर के अनुसूत्र ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा N A H C O three, C O three हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। बेकिंग पाउडर के जो अनुसूत्र हैं वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन विजातीय यौगिक है? निम्नलिखित में से कौन विजातीय यौगिक है? तो देख सकते हैं आठ का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, प्लास्टर ऑफ पेरिस है जो विजातीय यौगिक है। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में देख सकते हैं सेहत में कौन सा मान क्षारक विलयन का मान देता है? तो क्षारक विलयन का मान देता है वह ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, क्षारक विलयन का मान देता है जो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, यानी तेरह होगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित अम्लों में कौन सा अम्ल प्रबल अम्ल है? तो प्रबल अम्ल हो जाएगा, देख सकते हैं एस्कॉर्बिक अम्ल, एस्कॉर्बिक अम्ल है जो यह एक प्रबल अम्ल है, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखेंगे कि थायरॉक्सिन का स्रवण कहाँ होता है? थायरॉक्सिन का स्रवण होता है और देख सकते हैं थायरॉक्सिन का स्रवण होता है यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी थायराइड में होता है। कहाँ होता है? थायराइड में होता है, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि कौन विद्युत का सर्वोत्तम सुचालक है? कौन विद्युत का सर्वोत्तम सुचालक है? तो देख सकते हैं बारह का हो जाएगा, वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी एजी। एजी मतलब होता है चांदी, क्या होता है? एजी मतलब होता है चांदी होता है। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि जल की अस्थायी कठोर कठोरता को हटाने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो जल की अस्थायी कठोरता को हटाने के लिए धोवन सोडा का उपयोग किया जाता है। किसका? धोवन सोडा का, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि प्रकाश का न्यूनतम वेग होता है। तो देख सकते हैं कि प्रकाश का जो न्यूनतम वेग होता है वह देख सकते हैं ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, कांच में होता है। किसमें? प्रकाश का न्यूनतम वेग कांच में होता है। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि मोटर गाड़ी चालक के सामने लगा रहता है। तो मोटर गाड़ी चालक के सामने उत्तल दर्पण लगा रहता है। कौन सा दर्पण? उत्तल दर्पण, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं कि चींटी के डंक में, नेटल के डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो देख सकते हैं नेटल के डंक में पाया जाता है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा मेथोनोइक अम्ल। कौन सा अम्ल पाया जाता है? मेथोनोइक अम्ल, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब होता है। तो समतल दर्पण के द्वारा जो बना प्रतिबिंब होता है वह देख सकते हैं सत्रह के हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, काल्पनिक प्रतिबिंब होता है। कौन सा प्रतिबिंब? काल्पनिक प्रतिबिंब, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि दांत के क्षय कब प्रारंभ होता है, तो दांत का जो क्षय प्रारंभ होता है वह देख सकते हैं मुंह का पीएच 5.5 से कम होने पर दांत का क्षय प्रारंभ हो जाता है, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखेंगे कि निम्न में से कौन सा मानव मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है? तो मानव मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है, यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा शुक्रवाहिका। क्या हो जाएगा? शुक्रवाहिका हो जाएगा जो मानव मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि प्रांकोश में होते हैं, तो देख सकते हैं प्रांकोश में क्या होते हैं, तो देख सकते हैं इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी परागकण होता है। प्रांकोश में क्या होता है? परागकण होता है। चलिए इक्कीस नंबर प्रश्न देखेंगे कि किसी उत्तल लेंस की फोकस दूरी 50 सेंटीमीटर हो तो उसकी क्षमता क्या होगी? अगर उत्तल लेंस की फोकस दूरी 50 सेंटीमीटर होती है तो इसकी जो क्षमता होती है प्लस टू डी होती है। क्या होती है? प्लस टू डी होती है, यानी ऑप्शन नंबर डी होगा। क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए यहाँ पे 22 नंबर क्वेश्चन देखेंगे कि प्रकाश के किरणों के समूहों को क्या कहते हैं, तो देख सकते हैं कि प्रकाश के किरणों के समूहों को किरण पुंज कहते हैं। क्या? प्रकाश के किरणों के समूहों को किरण पुंज कहते हैं। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखेंगे, उत्तल लेंस, देख सकते हैं उत्तल लेंस की क्षमता होती है, तो उत्तल लेंस की जो क्षमता होती है वह धनात्मक होती है। क्या होती है? उत्तल लेंस की क्षमता हमेशा धनात्मक होती है। और यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड, यहाँ पे अवतल लेंस की क्षमता पूछ रही है। अवतल लेंस की क्षमता क्या होती है? तो अवतल लेंस की जो क्षमता होती है वह ऋणात्मक होती है। क्या होती है? ऋणात्मक होती है। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं कि उत्तल लेंस को कहते हैं, तो उत्तल लेंस को क्या कहते हैं? तो उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस कहते हैं। क्या कहते हैं? अभिसारी लेंस, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस कहते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर है अवतल लेंस को क्या कहते हैं, तो देख सकते हैं यहाँ पे 26 का हो जाएगा, अवतल लेंस को कहा जाता है, तो यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा अपसारी लेंस। क्या कहते हैं? अवतल लेंस को अपसारी लेंस कहते हैं, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ लेंस बनाने में उपयुक्त नहीं किया जा सकता है। देख सकते हैं निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ है जो लेंस बनाने में उपयुक्त नहीं किया जा सकता है, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, मिट्टी है जो देख सकते हैं लेंस बनाने में उपयुक्त नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि किस दर्पण में हमेशा वस्तु से छोटा प्रतिबिंब प्राप्त होता है, तो देख सकते हैं किस दर्पण में वस्तु से छोटा प्रतिबिंब प्राप्त होता है, तो यह हो जाएगा उत्तल दर्पण में। किस दर्पण में? उत्तल दर्पण में। तो चलिए वीडियो को लाइक शेयर कर दें फ्रेंड, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।
तो चलिए देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे देख सकते हैं कि किस दर्पण में हमेशा वस्तु से छोटा प्रतिबिंब प्राप्त होता है, तो यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी उत्तल दर्पण में। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं कि किस दर्पण से वस्तु का बड़ा प्रतिबिंब बनता है। तो देख सकते हैं यहाँ पे कि किस दर्पण से वस्तु का बड़ा प्रतिबिंब बनता है, तो उनतीस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, अवतल दर्पण से। क्या किस दर्पण से वस्तु का बड़ा प्रतिबिंब बनता है, तो यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि प्रकाश के परावर्तन के कितने नियम है, तो प्रकाश के परावर्तन के दो नियम है, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, मुकुलन द्वारा लैंगिक जनन होता है। तो देख सकते हैं कि मुकुलन द्वारा लैंगिक जनन होता है वह प्लाज्मा मीडियम में होता है। किसमें? प्लाज्मा मीडियम में होता है, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। मुकुलन द्वारा लैंगिक जनन होता है प्लाज्मा मीडियम में होता है। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि फोटोग्राफी कैमरा का अभिवादक दृश्य होता है। तो फोटोग्राफर कैमरा का जो अभिवादक दृश्य होता है वह देख सकते हैं ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, उत्तल लेंस में। किसमें? उत्तल लेंस में होता है। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि साइड मिरर के रूप में प्रयुक्त होता है। तो देख सकते हैं साइड मिरर के रूप में प्रयुक्त होता है, तो देख सकते हैं ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, साइड मिरर में उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। किसमें? उत्तल दर्पण में प्रयोग किया जाता है। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि एक अवतल दर्पण की फोकस दूरी 10 सेंटीमीटर है तो उसकी वक्रता त्रिज्या क्या होगी? तो देख सकते हैं वक्रता त्रिज्या हो जाएगी वह 20 सेंटीमीटर हो जाएगी। कितना? 20 सेंटीमीटर, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं कि निर्गत किरण एवं अभिलंब के बीच के कोण को क्या कहते हैं? तो देख सकते हैं निर्गत किरण एवं अभिलंब के बीच के कोण को निर्गत कोण कहते हैं। क्या कहते हैं? निर्गत कोण कहते हैं। तो चलिए देख सकते हैं यहाँ पे सैंतीस नंबर क्वेश्चन है, सरल सूक्ष्मदर्शी में किसका उपयोग होता है? तो देख सकते हैं सरल सूक्ष्मदर्शी में वह उत्तल लेंस का उपयोग होता है। किसका होता है? उत्तल लेंस का, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। तो चलिए देख सकते हैं सैंतीस नंबर प्रश्न देखेंगे। देख सकते हैं सैंतीस नंबर प्रश्न है कि किस लेंस द्वारा सिर्फ काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है? तो देख सकते हैं किस लेंस के द्वारा सिर्फ काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है, तो सैंतीस का हो जाएगा वह ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, अवतल दर्पण के द्वारा सिर्फ काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है। तो चलिए ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि परावर्तन के नियम से निर्धारित होता है। तो देख सकते हैं परावर्तन के नियम से निर्धारित होता है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। आपतन कोण बराबर परावर्तन कोण होता है। क्या होता है? आपतन कोण बराबर परावर्तन कोण होता है, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखेंगे। देख सकते हैं कि लेंस में मुख्य फोकस की संख्या कितनी है? तो देख सकते हैं लेंस में मुख्य फोकस की संख्या दो हो जाएगा, यानी देख सकते हैं कि लेंस में मुख्य फोकस की संख्या दो होती है, यानी अड़तीस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। सॉरी फ्रेंड, देख सकते हैं अड़तीस का हो जाएगा। लेंस में जो मुख्य फोकस की संख्या होती है वह ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, दो होती है। कितना होती है? दो होती है, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, सर्च लाइट का परावर्तक सतह होता है। तो देख सकते हैं सर्च लाइट का जो परावर्तक सतह होता है वह होता है, देख सकते हैं सर्च लाइट में, सर्च लाइट में परावर्तक सतह होता है वह हो जाएगा अवतल दर्पण होता है। क्या होता है? अवतल दर्पण होता है। उनचालीस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन में देख सकते हैं कि दाढ़ी बनाने में कौन सा दर्पण उपयुक्त होता है। तो दाढ़ी बनाने में कौन सा दर्पण का प्रयोग किया जाता है? तो यह होता है ऑप्शन नंबर सी होता है, दाढ़ी बनाने में अवतल दर्पण का उपयोग किया जाता है। किस दर्पण का? अवतल दर्पण का, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। तो चलिए देख सकते हैं फ्रेंड, यहाँ पे 40 ऑब्जेक्टिव बिल्कुल आपके लिए लेकर आए हैं। देख सकते हैं यहाँ पे 40 हल कर दिए हैं, आपको 80 लेकर आए हैं। यहाँ पे बिल्कुल 80 ऑब्जेक्टिव लेकर आए हैं, नया model paper है। तो चलिए 80 में हम लोग 80 देखेंगे, क्योंकि आपको 40 ही बनाना है, लेकिन यहाँ पे हम कुल 80 में 80 आपको हल कर कर बताने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को लाइक शेयर कर दे फ्रेंड, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल आइकन प्रेस कर दे ताकि पल पल की अपडेट यहाँ से मिलती रहेगी। तो चलिए देख सकते हैं कि दाढ़ी बनाने में कौन सा दर्पण उपयुक्त होता है। तो यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, अवतल दर्पण का उपयोग होता है। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं कि मानव नेत्र के किस भाग पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बन, बनाते हैं। मानव नेत्र के किस भाग पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनते हैं? तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा रेटिना या दृष्टि पटल। क्या? रेटिना या दृष्टि पटल, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, रेटिना या दृष्टि पटल पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि तारे के टिमटिमाने की व्याख्या किस सिद्धांत पर आधारित है। देख सकते हैं तारे की जो टिमटिमाने की जो व्याख्या है वह किस सिद्धांत पर आधारित है। तो बयालीस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर, देख सकते हैं ए हो जाएगा वायुमंडलीय अपवर्तन के सिद्धांत पर। किस पर? वायुमंडलीय अपवर्तन के सिद्धांत पर तारे टिमटिमाने की जो देख सकते हैं व्याख्या है बताया गया है। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं कि नेत्र लेंस की फोकस दूरी अधिक हो जाने से कौन सा दोष होता है। तो देख सकते हैं नेत्र लेंस की अगर फोकस दूरी अधिक बढ़ जाए तो वह कौन सा दोष होता है। तो तैंतालीस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दूरदृष्टि दोष। कौन सा दोष होता है? दूरदृष्टि दोष, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि नेत्र में किसी वस्तु का प्रतिबिंब बना होता है। देख सकते हैं नेत्र में किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनता बना होता है, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा वास्तविक उल्टा तथा छोटा। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा वास्तविक उल्टा तथा छोटा। किसी भी वस्तु, देख सकते हैं वस्तु का प्रतिबिंब नेत्र में बनता है, वास्तविक उल्टा तथा छोटा प्रतिबिंब बनता है। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि जो नेत्र निकट स्थित वस्तुओं को स्पष्ट से नहीं देख पाता है उसमें होता है। तो जो नेत्र में निकट वस्तुओं को स्पष्ट से नहीं देख पाता है उसमें कौन सा दोष होता है? तो देख सकते हैं पैंतालीस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा दूरदृष्टि दोष। कौन सा दोष होता है? दूरदृष्टि दोष होता है। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखते हैं। देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि श्वेत प्रकाश की किरण जब किसी प्रिज्म से होकर गुजरती है, श्वेत प्रकाश की किरण जब किसी प्रिज्म से होकर गुजरती है तब जो वर्ण रंग सबसे अधिक विचलित होती है वह कौन सा रंग है? तो वह रंग बैगनी होती है। कौन सा रंग होती है? बैगनी होती है, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि अपने लेंस की फोकस दूरी, अपने लेंस की फोकस दूरी को बदलकर दूर या निकट वस्तु को साफ-साफ देख सकने के आंख का गुण को क्या कहते हैं? तो क्या कहते हैं? तो सैंतालीस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। उस गुण को समंजन क्षमता कहते हैं। क्या कहते हैं? समंजन क्षमता कहते हैं। चलिए अड़तालीस नंबर प्रश्न देखेंगे। देख सकते हैं कि जरा दृष्टि दूरदृष्टिता से पीड़ित व्यक्ति का उपचार किस लेंस के द्वारा किया जाता है? जरा दूरदृष्टिता से पीड़ित व्यक्ति का उपचार किस लेंस के द्वारा किया जाता है? तो देख सकते हैं अड़तालीस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा बाईफोकल लेंस। कौन सा लेंस? बाईफोकल लेंस, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए देख सकते हैं यहाँ पे उनचास नंबर प्रश्न है कि लोहे को जिंक से लेपित करने की क्रिया को क्या कहते हैं? देख सकते हैं कि लोहे को जिंक से लेपित करने की क्रिया को गैल्वीकरण कहते हैं, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, गैल्वीकरण कहते हैं। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन एक दहन अभिक्रिया है? तो निम्नलिखित में से कौन एक दहन अभिक्रिया है? तो देख सकते हैं पचास का हो जाएगा वह ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, पेट्रोल का जलना। क्या हो जाएगा? पेट्रोल का जलना हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यह एक दहन अभिक्रिया है। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखेंगे। देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि श्वसन किस प्रकार की अभिक्रिया है। देख सकते हैं इक्यावन नंबर प्रश्न है कि श्वसन किस प्रकार की अभिक्रिया है, तो यह हो जाएगा ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। कौन सी अभिक्रिया है? ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया हो जाएगा।
तो चलिए नेक्स्ट नंबर प्रश्न देखेंगे। तो चलिए देख सकते हैं श्वसन किस प्रकार की अभिक्रिया है, तो यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए उष्मा क्षेपी अभिक्रिया, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। इक्यावन का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए उष्मा क्षेपी अभिक्रिया है श्वसन। चलिए देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि मोटर गाड़ी के चालक के सामने लगा रहता है, तो मोटर गाड़ी के चालक के सामने कौन सा दर्पण लगा रहता है? तो देख सकते हैं यहाँ पे उत्तल दर्पण हो जाएगा। कौन सा दर्पण? उत्तल दर्पण लगा रहता है। चलिए तिरपन नंबर क्वेश्चन है, मोटर कार के हेडलाइट में किसका उपयोग प्रयोग होता है? तो मोटर कार के जो हेडलाइट में होता है प्रयोग वह अवतल दर्पण होता है, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Option number C, motor car के हेडलाइट में अवतल दर्पण रहता है। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं चौवन नंबर प्रश्न है कि लेंस की क्षमता का मात्रक होता है, तो लेंस की क्षमता का मात्रक ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा डायोप्टर। क्या हो जाएगा? डायोप्टर होता है। लेंस की क्षमता का मात्रक डायोप्टर होता है। पचपन नंबर क्वेश्चन देखेंगे कि प्रकाश के किरणों को पथ दर्शाने वाले चित्र को क्या कहते हैं? तो प्रकाश के किरण को पथ दर्शाने वाले चित्र को किरण आरेख कहते हैं। क्या कहते हैं? किरण आरेख कहते हैं, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। देख सकते हैं पथ दर्शाने वाले चित्र को किरण आरेख कहते हैं। चलिए छप्पन नंबर क्वेश्चन देखेंगे कि टू डी क्षमता वाले फोकस, देख सकते हैं लेंस का फोकसांतर होता है, तो टू डी क्षमता वाले लेंस का फोकसांतर 50 सेंटीमीटर होता है। कितना? 50 सेंटीमीटर, यानी ऑप्शन नंबर डी होता है। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं एल्केन का सामान्य सूत्र क्या होगा? तो एल्केन का जो सामान्य सूत्र होगा, देख सकते हैं एल्केन का सामान्य सूत्र हो जाएगा option number C, C N H two N plus two. देख सकते हैं C N H two N होता है प्लस टू, यह एल्केन का सूत्र है, यानी ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखेंगे। देख सकते हैं कि कौन सा, देख सकते हैं कि कौन सा पादप नियंत्रण फल बेचने वाले द्वारा उपयोग किया जाता है? तो कौन सा पादप नियंत्रण है जो फल बेचने वाले द्वारा यहाँ पे उपयोग किया जाता है? तो यह होता है एथिलीन। क्या? एथिलीन, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पे देख सकते हैं कि तांबे और जिंक के मिश्र धातु को क्या कहते हैं? बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है कि तांबे और जिंक के मिश्र धातु को पीतल कहते हैं। क्या कहते हैं? पीतल कहते हैं, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं कि अम्लीय विलयन का पीएच मान क्या होता है? तो अम्लीय विलयन का पीएच मान सात से कम होता है। क्या होता है? सात से कम होता है, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा।
तो चलिए देख सकते हैं अम्लीय विलयन का पीएच मान क्या होगा, तो सात से कम, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखते हैं। देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी क्या होती है। देख सकते हैं स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी होती है पच्चीस सेंटीमीटर, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पच्चीस सेंटीमीटर होती है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि एक प्रकाश की किरण समतल दर्पण पर लंबवत आपतित किरण होती है तो परावर्तन कोण का मान क्या होगा? तो एक प्रकाश की किरण समतल दर्पण पर लंबवत आपतित किरण होती है तो परावर्तन कोण का मान जीरो डिग्री होगा। कितना? जीरो डिग्री, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए पैंसठ नंबर प्रश्न देखेंगे कि लेंस में मुख्य कितने फोकस होते हैं। तो देख सकते हैं लेंस में मुख्य दो फोकस होते हैं। कितने? दो फोकस होते हैं, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, कार्बन की संयोजकता क्या है? तो देख सकते हैं कार्बन की संयोजकता ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। कार्बन की संयोजकता चार होती है। क्या होती है? कार्बन की संयोजकता चार होती है, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि देख सकते हैं कि पादप अपशिष्ट संचित रहते हैं। तो पादप अपशिष्ट संचित रहते हैं पत्तियों में, छालों में, कोशिकीय रिक्ताओं में, इनमें से सभी में संचित रहती हैं। तो चलिए अड़सठ नंबर प्रश्न देखेंगे। देख सकते हैं अड़सठ नंबर जो प्रश्न है कि विकासीय दृष्टि से हमारी किससे अधिक समानता है। देख सकते हैं विकासीय दृष्टि से हमारी जो समानता है वह चिंपैंजी से है। किससे? चिंपैंजी से, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। सॉरी फ्रेंड, ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा। हमारी जो पहचान होती है वह किससे होती है? चिंपैंजी से, यानी ऑप्शन नंबर यहाँ पे हो जाएगा बी, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं उनहत्तर नंबर प्रश्न है कि नर युग्मक तथा मादा युग्मक के संयोजन से बनता है। तो देख सकते हैं उनहत्तर का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, नर युग्मक मादा युग्मक के संयोजन से जाइगोट बनता है। क्या बनता है? जाइगोट बनता है, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए देख सकते हैं सत्तर नंबर प्रश्न है कि मनुष्य में सांस लेने छोड़ने की क्रिया को क्या कहते हैं। देख सकते हैं मनुष्य में सांस लेने छोड़ने की क्रिया को कहते हैं, वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी सर्वोच्च वास कहते हैं। क्या कहते हैं? सर्वोच्च वास कहते हैं। चलिए देख सकते हैं इकहत्तर नंबर प्रश्न है कि लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक क्या है। लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक मीटर माइनस वन होगा, मीटर पर पावर माइनस वन, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए बहत्तर नंबर प्रश्न है चंद्रमा पर खड़े अंतरिक्ष यात्री को आकाश प्रतीत होता है, तो चंद्रमा पर खड़े अंतरिक्ष यात्री को आकाश कैसा प्रतीत होता है? तो वह ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, काला प्रतीत होता है। कैसा होता है? अंतरिक्ष यात्री पर खड़े जो अंतरिक्ष यात्री को आकाश कैसा प्रतीत होता है, तो वह ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, काला प्रतीत होता है। चलिए देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि विद्युत चुंबक बनाने में किस पदार्थ का उपयोग किया जाता है? तो देख सकते हैं विद्युत चुंबक बनाने में वह देख सकते हैं नरम लोहा, विद्युत चुंबक बनाने में नरम लोहा का प्रयोग किया जाता है, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, आवर्त सारणी में कितने वर्ग हैं? तो आवर्त सारणी में वर्ग कहेगा फ्रेंड तो 18 हो जाएगा। कितना हो जाएगा? 18। आवर्त कहेगा तो 7 हो जाएगा, वर्ग कहेगा तो 18। तो यहाँ पे वर्ग पूछ रहा है तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, वर्ग 18 होता है, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए देख सकते हैं 75 नंबर क्वेश्चन है कि जल का पीएच मान क्या होता है? तो जल का जो पीएच मान वह 7 होता है। क्या होता है? 7 होता है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, जल का पीएच मान 7 होता है। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि किसी पदार्थ से ऑक्सीजन का निष्कर्षण कहलाता है, तो किसी पदार्थ से ऑक्सीजन का निष्कर्षण कहलाता है ऑक्सीकरण कहलाता है। क्या कहलाता है? ऑक्सीकरण, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि वन पारिस्थितिक तंत्र में हिरण होते हैं, तो वन पारिस्थितिक तंत्र में जो हिरण होते हैं वह प्राथमिक उपभोक्ता होते हैं। क्या होते हैं? प्राथमिक उपभोक्ता होते हैं। हिरण को किस उपभोक्ता में माना गया है? प्राथमिक उपभोक्ता में। चलिए 78 नंबर प्रश्न है कि इनमें किसके द्वारा अमीबा भोजन का अंतर्ग्रहण करता है? इनमें से किसके द्वारा अमीबा है जो भोजन का अंतर्ग्रहण करता है? तो देख सकते हैं भोजन रसधानी के द्वारा। किसके द्वारा? भोजन रसधानी के द्वारा, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए देख सकते हैं 79 नंबर प्रश्न है कि आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो आयोडीन की कमी से घेघा रोग होता है। कौन सा रोग होता है? घेघा, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, आयोडीन की कमी से घेघा रोग होता है। तो चलिए वीडियो को लाइक शेयर कर दे फ्रेंड, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे ताकि पल पल की अपडेट यहां से मिलती रहेगी। तो चलिए देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, कुछ जानवर जुगाली करते हैं, तो कुछ जानवर जुगाली करते हैं भोजन के पचाने के लिए, भोजन के पचाने के लिए जुगाली करते हैं, यानी ऑप्शन नंबर बी होगा। तो चलिए देख सकते हैं फ्रेंड, पहला मॉडल पेपर का सेट नंबर एक लेकर आए हैं, साइंस का सेट नंबर एक लेकर आए हैं। तो ऐसा लगातार आपको पांच सेट मिलने वाला है। देख सकते हैं सेट नंबर वन है फ्रेंड यहाँ पे। तो चलिए हमारे पास बिल्कुल पांच सेट मॉडल पेपर है, बिल्कुल आपको सॉल्यूशन करवा देंगे हंड्रेड परसेंट ऑथेंटिक आंसर के साथ। तो चलिए वीडियो को लाइक शेयर कर दे और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए देख सकते हैं फ्रेंड, आप लोग कमेंट करिएगा कैसा लगा। तो चलिए इसका नेक्स्ट पार्ट बहुत ही जल्द लेकर आने वाले हैं।
तो अपना कमेंट में राय जरूर दीजिएगा। तो चलिए आई होप आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।